हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? My name is Sanya Nair, your chemistry teacher, mentor और दोस्त, और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म PW पर। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं कि आज कॉन्सेप्ट मैपिंग एंड रिवीजन में हम आपके लिए लेकर आए हैं केमिस्ट्री का chapter number 2, which is acids, bases and salts. हर एक कॉन्सेप्ट को देखेंगे, उसे ध्यान से समझेंगे, बहुत मजा आने वाला है बच्चे इस चैप्टर में। So without wasting any more time, let's begin. तो अब अगर चैप्टर का नाम है acids bases and salts, तो acids bases and salts के बारे में तो पढ़ना ही पड़ेगा। तो चलिए एसिड्स से शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा ACIDS के बारे में थोड़ा जानते हैं। They are sour in taste. Sour मतलब ACIDS जो होते हैं वो टेस्ट में खट्टे होते हैं। They give H positive ions in aqueous solution. अगर एसिड को पानी में मिलाए तो वो जो है पानी में जाकर H positive ions देता है। या फिर हम दूसरे तरीके से भी कह सकते हैं कि ऐसे सब्सटेंसेस जो पानी में जाकर H positive ions release करते हैं उन्हें ACIDS कहा जाता है। They are corrosive in nature. Most of the acids are corrosive in nature. They produce a burning sensation on the skin and holes in the clothes on which they fall. तो हम तो जानते ही हैं कि ACIDS क्या होते हैं, they are corrosive in nature. Alright बच्चों, फिर आइए कुछ टर्म्स पढ़ते हैं। सबसे पहले है स्ट्रॉन्ग ACIDS. ऐसे ACIDS जो पानी में जाकर कंप्लीटली डिसोसिएट हो जाते हैं and they produce H positive ions readily, मतलब राजी खुशी भर भर के H positive ions release करते हैं, उनको स्ट्रॉन्ग ACIDS कहा जाता है। जैसे कि HCl हो गया, H2SO4 हो गया। वीक ACIDS कौन से होते हैं? ऐसे ACIDS जो पानी में पार्शियली डिसोसिएट होते हैं and do not readily give H positive ions, उतनी राजी खुशी H positive ions release नहीं करते हैं एंड पार्शियली डिसोसिएट होते हैं पानी में। जैसे कि बेटा एसिटिक एसिड हो गया, ऑक्सैलिक एसिड हो गया। और दो टर्म्स हमने जाननी है, देखते हैं। सबसे पहले है कॉन्सेंट्रेटेड ACIDS. ऐसे ACIDS जिनमें एसिड की मात्रा ज्यादा है और पानी की मात्रा कम है, उन्हें हम बोलते हैं concentrated acids. Next dilute acids. ऐसे ऐसे ACIDS जिनमें एसिड की मात्रा कम है और पानी की क्वांटिटी, पानी की मात्रा ज्यादा है, उन्हें हम बोलते हैं डाइल्यूट ACIDS. ठीक है, समझ आया कि नहीं आया? तो अब अगर डाइल्यूट ACIDS की बात करी है तो आइए एक टॉपिक को जानते हैं जो कि है dilution of acids. Dilution of acids का क्या मतलब है? एसिड और पानी को मिलाना। अब ये एसिड और पानी को कैसे मिलाएंगे? पानी में एसिड डालेंगे या फिर एसिड में पानी डालेंगे? आइए जानते हैं। तो देखिए हमें क्या करना है बेटा, हमें बीकर में तो पानी लेना है ज्यादा और थोड़ा थोड़ा एसिड डालना है। That is the correct way of dilution of acids. हमें ऐसे नहीं करना कि हमने भर के पहले एसिड ले लिया फिर उसमें एकदम पानी डाल रहे हैं ऊपर से। ACIDS बहुत ही कोरोसिव होते हैं और ये जो हमारा डाइल्यूशन ऑफ ACIDS है, ये जो प्रोसेस है, ये हमारा हाईली एक्सोथर्मिक इन नेचर है। ये process highly exothermic in nature होता है। तो अगर आप इतना सारा एसिड बीकर में ले रहे हैं और उसमें पानी डाल रहे हैं तो इतनी ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होगी कि क्या होगा, एसिड जो है वो छपक करके बाहर आ जाएगा। ये कंटेनर भी टूट सकता है, आपके मुंह पे, हाथ पे, कहीं पे भी एसिड स्प्लैश हो सकता है, एक्सीडेंट हो सकता है। तो करेक्ट वे क्या है, पानी हमें बीकर में लेना है, उसमें थोड़ा थोड़ा एसिड डालना है और उसको साइड बाय साइड स्टर करते रहना है। So that is the correct way of dilution of acids. चलिए अब ACIDS के बारे में जान लिया तो BASES के बारे में भी जान लेते हैं। BASES कैसे होते हैं? Bases are bitter in taste, कड़वे होते हैं। नेक्स्ट है they are soapy to touch. अगर आप उनको ऐसे बीच, दो फिंगर्स के बीच में ऐसे ऐसे करेंगे तो वो सोपी सोपी फील होंगे। Then they give OH minus ions in aqueous solutions. जैसे बेटा एसिड जो है वो पानी में जाकर H पॉजिटिव आयन देता है, वैसे ही बेस जो है वो पानी में जाकर OH माइनस आयंस प्रोड्यूस करता है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि ऐसे सब्सटेंसेस जो पानी में जाकर OH माइनस आयंस रिलीज करते हैं उन्हें बेस कहा जाता है। ठीक है बच्चा, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। जैसे हमने ACIDS में कुछ टर्म्स पढ़ी थी वैसे ही BASES की टर्म्स देखते हैं। सबसे पहले है हमारे पास स्ट्रॉन्ग बेस, जो कि जिसके एग्जांपल्स हैं NaOH हो गया, KOH हो गया। देन हमारे पास है वीक BASES जैसे कि NH4OH हो गया। देन एक टर्म आती है एल्कलीज। एल्कलीज क्या होते हैं? जो BASES पानी में सॉल्यूबल होते हैं, जो BASES पानी में डिसॉल्व हो सकते हैं, सॉल्यूबल हो जाते हैं, उनको हम एल्कलीज कहते हैं। तो वाटर सॉल्यूबल BASES को एल्कलीज कहा जाता है। ठीक है, तो बच्चा अब आइए जानते हैं एक टॉपिक के बारे में जो कि है इंडिकेटर्स। ACIDS हो गया, BASES हो गया, बट भैया आखिरकार हम इन ACIDS और BASES को पहचानेंगे कैसे? हमने कह दिया ACIDS खट्टे हैं, BASES कड़वे हैं, बट भाई केमिस्ट्री में ऐसी ऐसी चीज़ों का यूज होता है कि उसको बार बार टेस्ट करके नहीं देख सकते कि खट्टी है, कड़वी है, एसिड है, बेस है। तो हमें कोई चीज़ चाहिए जो हमारी मदद कर सके, जो हमें इंडिकेट कर सके कि भैया ये चीज़ एसिड है, ये बेस है। तो वही चीजें क्या होती हैं? इंडिकेटर्स होती हैं। देखिए Indicators tells whether the substances we are testing are acids or bases. वो हमें बताते हैं कि आप जो चीज टेस्ट कर रहे हो वो एसिड है या बेस है। तो तीन तरीके के इंडिकेटर्स होते हैं। पहला है नेचुरल इंडिकेटर्स, नाम से ही पता लग रहा है ऐसे इंडिकेटर्स जो हमें नेचर से मिलते हैं उन्हें नेचुरल इंडिकेटर्स कहा जाता है। तो एग्जाम्पल्स देखिए, लिटमस हो गया, टर्मरिक हो गया। लिटमस जो है उसका एसिड में क्या कलर चेंज होता है? ACIDS की प्रेजेंस में एसिडिक मीडियम में रेड कलर आता है, बेसिक मीडियम में ब्लू कलर आता है। अगर टर्मरिक की बात करी जाए, हल्दी की बात करी जाए, तो हल्दी वैसे येलो कलर की होती है, एसिडिक मीडियम में वो येलो का येलो ही कलर रहता है, बट बेसिक मीडियम में कलर चेंज हो जाता है और हमें रेड कलर देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखते हैं बेटा, नेचुरल इंडिकेटर्स हो गए तो सिंथेटिक इंडिकेटर्स, ऐसे इंडिकेटर्स जो मैन मेड इंडिकेटर्स हैं, लेबोरेटरीज में बनाए गए हैं। एग्जाम्पल्स हो गए फिनोफ्थलीन, मिथाइल ऑरेंज। तो फिनोफ्थलीन वैसे हमारा कलरलेस होता है, वैसे मैं सी लिख रही हूं फॉर कलरलेस, एसिडिक मीडियम में वो कलरलेस का कलरलेस ही रहता है और बेसिक मीडियम में वो पिंक कलर में चेंज हो जाता है। मिथाइल ऑरेंज हमारा इनिशियली ऑरेंज कलर का होता है, एसिडिक मीडियम में वो ऑरेंज से रेड कलर में चेंज हो जाता है और बेसिक मीडियम में वो ऑरेंज से येलो कलर में चेंज हो जाता है। तो ये थे हमारे सिंथेटिक इंडिकेटर्स और वो हमें ACIDS और BASES को पहचानने में कैसे मदद कर रहे हैं, बाय चेंजिंग देयर कलर। तीसरे टाइप के इंडिकेटर्स होते हैं बेटा ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स। पीछे वाले जो इंडिकेटर्स थे वो कलर चेंज कर रहे थे, अब जो इंडिकेटर्स हम पढ़ रहे हैं, दो सब्सटेंसेस हुज स्मेल और ओडर चेंजेस इन एसिडिक और basic solutions are called olfactory indicators. ऐसे इंडिकेटर्स जो अपनी स्मेल की हेल्प से बताते हैं कि भैया ये चीज एसिड है, ये चीज बेस है, उन्हें ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स कहा जाता है। तो आइए देखते हैं, एग्जाम्पल हो गया अनियन हो गया, वनीला एसेंस हो गया। आप सब बहुत अच्छे से जानते हैं कि अनियन की एक अलग सी स्मेल होती है, एक कैरेक्टरिस्टिक स्मेल होती है। सिमिलरली वनीला एसेंस जो केक्स वगैरह में डलता है उसकी भी एक कैरेक्टरिस्टिक स्मेल होती है। अब एसिडिक मीडियम में जो स्मेल है वो रहती है, जो उसकी कैरेक्टरिस्टिक स्मेल है वो रहेगी, बट बेसिक मीडियम में स्मेल गायब हो जाती है, there is no smell in the basic medium. Vanilla essence के साथ भी यही है, स्मेल जो है वो रहती है, मतलब there is no change in the smell. और बेसिक मीडियम में क्या होता है, स्मेल जो है हमें आती ही नहीं है, देयर इज नो स्मेल। तो ऐसे हमारे को ऑल्फैक्टरी इंडिकेटर्स मदद करते हैं बताने में कि ये एसिड है और ये बेस है। तो इंडिकेटर्स का टॉपिक हो गया।
ACIDS और BASES की फिजिकल प्रॉपर्टीज जान ली और इंडिकेटर्स के बारे में भी जान लिया। तो आइए अब जानते हैं chemical properties of acids and bases के बारे में। तो सबसे पहले हम पहला रिएक्शन जो देखने वाले हैं वो है रिएक्शन विद मेटल्स। तो एसिड जो है वो मेटल के साथ रिएक्ट करके हमें देता है सॉल्ट और साथ ही में प्रोड्यूस होती है hydrogen gas. Acid plus metal gives salt and hydrogen gas. Reaction आपके सामने है, HCl ले लिया, जिंक ले लिया, मुझे मिलेगा सॉल्ट और साथ ही में हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस हो रही है। बेसिस भी बच्चा, बेस भी मेटल के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस करता है। मैंने NaOH ले लिया, साथ में मैंने जिंक मेटल ले लिया, तो मुझे मिलेगा Na2ZnO2, जो कि हमारा सॉल्ट है जिसका नाम है सोडियम जिंकेट, ठीक है, और साथ ही में हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। अब बेटा एक टेस्ट होता है जिससे हम पता कर सकते हैं कि आखिरकार हाइड्रोजन गैस निकली भी है कि हम ऐसे ही बोल रहे हैं। So what is the test to identify कि हाइड्रोजन गैस निकली है कि नहीं निकली। Let us suppose बेटा मेरे पास एक टेस्ट ट्यूब है, इसमें रिएक्शन हो रहा है, मैंने जिंक ले लिया, मैंने HCl ले लिया, सॉल्ट बना है और साथ ही में हाइड्रोजन गैस निकल रही है। तो अगर मैं इस टेस्ट ट्यूब के माउथ पे अगर मैं इस टेस्ट ट्यूब के माउथ पे एक जलती हुई मैचस्टिक लेकर आऊंगी तो जो हाइड्रोजन गैस है, it will, the hydrogen gas will burn with a pop sound. जो हाइड्रोजन गैस है it will burn with a pop sound. एक second, it will burn with a pop sound. आप माचिस, जलती हुई माचिस लेकर आएंगे तो ऐसी आवाज आएगी, पुप, मतलब मैंने ठीक से प्रोड्यूस करी या नहीं करी, बट एक पुप ऐसी सी आवाज आएगी। तो हम कहते हैं कि जो हाइड्रोजन गैस है it burns with a pop sound. तो ये था रिएक्शन विद मेटल्स। नेक्स्ट जो हम केमिकल प्रॉपर्टी पढ़ेंगे वो है reaction with metal carbonate and metal hydrogen carbonates. तो बच्चा एसिड जब मेटल कार्बोनेट, ठीक है, या फिर मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट के साथ रिएक्ट करता है, चाहे मेटल कार्बोनेट हो चाहे मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट हो, हमें मिलेगा सॉल्ट, हमें मिलेगी कार्बन डाइऑक्साइड और साथ ही में मिलेगा water, that is H2O। Example आपके सामने है, मैंने एसिड ले लिया HCl, यहां मैंने ले लिया NaHCO3, metal hydrogen carbonate ले लिया, मुझे मिला salt, carbon dioxide, water. Acid ले लिया, मेटल कार्बोनेट, यहाँ पे हाइड्रोजन कार्बोनेट लिया था, यहाँ मेटल कार्बोनेट लिया है, दोनों केसेस में सॉल्ट मिलेगा, कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी और वाटर प्रोड्यूस होगा। But on the other hand bases do not react with मेटल कार्बोनेट और मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट्स, यहाँ पे कोई रिएक्शन नहीं होता है। ठीक है, चलिए अब जैसे हमने हाइड्रोजन गैस के लिए एक आइडेंटिफिकेशन का टेस्ट पढ़ा कि भैया हाइड्रोजन निकल रही है, पॉप की आवाज आ रही है, तो वैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड के साथ नाइंसाफी क्यों? कार्बन डाइऑक्साइड के लिए भी हमारे पास एक आइडेंटिफिकेशन का टेस्ट होना चाहिए। तो कार्बन डाइऑक्साइड के लिए हम एक टेस्ट करते हैं जिसका नाम है लाइम वाटर टेस्ट। जब हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस को लाइम वाटर, जो कि क्या है C A O H whole twice, जब हम कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर से पास कराते हैं तो हमें मिलता है C A C O three, calcium carbonate, जो कि एक वाइट कलर का प्रेसिपिटेट है और हम कहते हैं कि हमें मिल्की अपीयरेंस देखने को मिली। वाइट कलर का प्रेसिपिटेट है तो भैया हम बोल देते हैं कि मिल्की अपीयरेंस है। C A C O three बना मिल्की अपीयरेंस और साथ में वाटर। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड को लाइम वाटर से पास कराए तो हम कहते हैं कि मिल्की अपीयरेंस आ गई है। अगर मिल्की अपीयरेंस आ गई है तो मतलब कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। बट अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड को एक्सेस में पास करा दूं, मैं पास कराई जा रही हूं, कराई जा रही हूं, कराई जा रही हूं। सबसे पहले देखिए बेटा, लाइम वाटर जो है हमारा कलरलेस है। जब मैंने कार्बन डाइऑक्साइड पास कराई, C A C O three बना, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट, तो हम कहते हैं कि कलरलेस से व्हाइट व्हाइट हो गया, मिल्की अपीयरेंस आ गई। बट अगर मैं कार्बन डाइऑक्साइड कॉन्टिन्यूसली पास कराई जा रही हूँ, एक्सेस में कार्बन डाइऑक्साइड पास कराई जा रही हूँ, तो ये C A C O three convert हो जाता है C A H C O three whole twice में, जिसको कैल्शियम बाइकार्बोनेट कहते हैं, and it is again colourless. ठीक है, तो हम क्या बोलते हैं कि अगर हम एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड पास कराते हैं तो मिल्कीनेस डिसअपियर्स। क्या बोलते हैं? मिल्कीनेस गायब हो जाती है, मिल्कीनेस डिसअपियर हो जाती है। ठीक है, चलते हैं आगे। नेक्स्ट केमिकल प्रॉपर्टी है reaction of acids and bases with each other. बहुत अच्छे से हम जानते हैं कि एसिड और बेस एक दूसरे के साथ रिएक्ट करके बनाते हैं सॉल्ट एंड वाटर, और इस रिएक्शन को बोला जाता है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट बच्चा आगे चलते हैं, reaction of metal oxides with acids. आप लोग अभी तक metals and non metals chapter पढ़ चुके होंगे एक बार, और आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं कि जो हमारी मेटल ऑक्साइड्स होती हैं they are basic in nature. तो अगर मैं किसी बेस को एसिड के साथ रिएक्ट करा रही हूं तो अभी पीछे ही पड़ा है ये they are basic in nature, किसी भी बेसिक चीज को एसिड के साथ रिएक्ट करा रही हूं तो सॉल्ट मिलेगा एंड वाटर प्रोड्यूस होगा। एग्जाम्पल देखिए, कॉपर मेरा मेटल है, कॉपर ऑक्साइड एक मेटालिक ऑक्साइड है which is basic in nature, उसको एसिड के साथ रिएक्ट कराया तो सॉल्ट प्रोड्यूस हुआ और वाटर प्रोड्यूस हुआ।
अब इस तरफ आ जाइए, reaction of non metal oxides with bases. Non metal की जो ऑक्साइड्स होती हैं वो हमारी एसिडिक इन नेचर होती हैं। तो अगर मैं किसी एसिडिक चीज को बेस के साथ रिएक्ट करा रही हूँ तो मुझे एसिड और बेस रिएक्ट करके सॉल्ट एंड वाटर देंगे। आप लोगों के लिए एग्जाम्पल ये रहा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड एक बेस है, कार्बन, कार्बन क्या है, नॉन मेटल है, उसके द्वारा बनाई गई ऑक्साइड नॉन मेटालिक ऑक्साइड है, एंड नॉन मेटालिक ऑक्साइड क्या हो गई, एसिडिक इन नेचर हो गया। तो बेस हो गया, एसिड हो गया, तो मुझे मिलेगा सॉल्ट और साथ ही में मुझे मिलेगा वाटर। ठीक है बच्चा, इतना आप लोगों को समझ आ गया। तो ये थी हमारी chemical properties of acids and bases. तो आइए एक बार ACIDS और BASES को समराइज कर लेते हैं। ACIDS वो केमिकल सब्सटेंसेस हैं which dissociate in water to give H positive और H3O positive ions. H positive तो मैम बताया आपने, H3O positive क्या होता है आइए जानते हैं। लेट अस सपोज मैंने एक एसिड लिया HCl और मैंने उसको पानी में डाल दिया, ठीक है। अब पानी में जाके HCl जो है वो मुझे H पॉजिटिव और Cl माइनस देगा, और पानी तो बच्चा मेरे पास है ही, ठीक है। तो ये H पॉजिटिव जो है ये वाटर के साथ मिलके बनाता है H3O पॉजिटिव, जिसे हाइड्रोनियम आयन कहा जाता है। इसीलिए हमने लिखा है या तो H पॉजिटिव और H3O पॉजिटिव आयंस। तो जो सब्सटेंसेस डिसोसिएट होते हैं पानी में टू गिव H पॉजिटिव और H3O पॉजिटिव आयंस, उनको ACIDS कहा जाता है। एंड उसी तरीके से BASES के लिए क्या है, ऐसे chemical substances which dissociate in water to give OH minus ions are called bases. तो ये थी हमारी ACIDS and BASES के बारे में उनकी प्रॉपर्टीज। जो अब हम नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है यूनिवर्सल इंडिकेटर। यूनिवर्सल इंडिकेटर क्या होता है? It is a mixture of several indicators, it shows different colours at the different concentration of hydrogen ion in a solution, और ये हमें हेल्प करता है पीएच को मेजर करने में। ये बेटा हमारा पीएच का स्केल है जिसकी वैल्यू जो होती है वो 0 टू 14 होती है। A scale for measuring hydrogen ion concentration in a solution called pH scale has been developed. तो इसकी वैल्यू क्या होती है, 0 से लेकर 14 तक होती है। तो अगर हम ACIDS की बात करें तो ACIDS का जो पीएच होता है वो हमारा लेस देन 7 होता है। ACIDS में पीएच की वैल्यू 7 से कम आती है। BASES में पीएच की वैल्यू इज ग्रेटर देन 7, और अगर मेरे पास कोई न्यूट्रल सब्सटेंस है तो उसमें पीएच की वैल्यू जो होती है दैट इज इक्वल टू 7। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं पीएच इन एवरीडे लाइफ। ये बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग से एग्जांपल्स हैं जिसमें हम देखेंगे कि कैसे पीएच जो है वो हमारी डेली लाइफ में यूज में आता है। सबसे पहले है our body works well within a narrow pH range of 7 to 7.8। हमारी बॉडी का जो पीएच रेंज है वो 7 से 7.8 है, उसी में भी, उसी में ही वो बहुत अच्छे से वर्क करती है।
नेक्स्ट है most of the plants grow best when the pH of the soil is close to 7। If the soil is acid too acidic और टू बेसिक तो प्लांट्स जो है वो अच्छे से ग्रो नहीं करते और फिर फार्मर को सॉइल का पीएच ठीक करना पड़ता है। PH in our digestive system, आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि हमारा जो स्टमक है वो HCl सेक्रीट करता है खाने को डाइजेस्ट करने के लिए। अगर एक्सेस में एसिड प्रोड्यूस हो जाए तो एसिडिटी हो जाती है, इनडाइजेशन हो जाती है, जलन होती है और फिर हम क्या करते हैं, हम एक माइल्ड बेस कंज्यूम करते हैं ताकि वो उस एसिड को जाके अंदर न्यूट्रलाइज कर दे और हमें एसिडिटी से राहत मिले। Then we have tooth decay starts when the pH of the mouth is lower than 5.5. 5.5 से अगर पीएच कम हो जाए तो टूथ डीके होना शुरू हो जाता है। माउथ का जो एनवायरनमेंट है वो एसिडिक हो गया है, तो इसीलिए कहते हैं ब्रश ट्वाइस अ डे, क्योंकि जो हमारा टूथपेस्ट होता है उसमें बेसिक सब्सटेंसेस होते हैं जो हमारे को टूथ डीके प्रिवेंट करते हैं। देन है many animals and plants protect themselves from their enemies by injecting painful and irritating acids and bases into their skin. तो जैसे हमें अपना सेल्फ डिफेंस करना होता है वैसे ही एनिमल्स एंड प्लांट्स भी अपना सेल्फ डिफेंस करते हैं कुछ ACIDS या बेसिक सब्सटेंसेस सेक्रीट करके। जैसे कि जो हनी बी होती है अगर वो डंक मार जाए तो वो किसी ह्यूमन की बॉडी में एसिडिक लिक्विड सेक्रीट करती है। अगर कोई वॉस्प हमारे को डंक मार जाए तो वो हमारी बॉडी में अल्कलाइन लिक्विड सेक्रीट करता है। ऐसे ही और बहुत एग्जाम्पल्स होते हैं। तो ये था हमारा पीएच इन एवरीडे लाइफ जिसको हमने जल्दी से डिस्कस कर लिया है। अब आता है बच्चा सॉल्ट। ACIDS हो गया, बेसिस हो गया, इंडिकेटर्स जान लिया, पीएच जान लिया। अब हम सॉल्ट्स पे आते हैं। सॉल्ट्स आप लोगों को पता है एसिड और बेस के रिएक्शन से जो चीज़ बनती है वो हमारा सॉल्ट होता है। मतलब पानी नहीं, जो दूसरी चीज़ बन रही है वो हमारा सॉल्ट है। एसिड रिएक्ट करता है बेस से, साथ ही में प्रोड्यूस करता है सॉल्ट एंड वाटर। ठीक है, समझ आ गया। तो अब हमें कुछ इंपॉर्टेंट सॉल्ट्स डिस्कस करने हैं। सबसे पहला सॉल्ट जो हमें डिस्कस करना है वो है सोडियम हाइड्रोक्साइड। ठीक है, तो इसका केमिकल फॉर्मूला जो होता है वो होता है NaOH। और ये प्रिपेयर कैसे होता है? When electricity is passed through an aqueous solution of sodium chloride, जिसको ब्राइन कहते हैं। देखिए NaCl plus water, aqueous solution of sodium chloride जिसको ब्राइन कहते हैं, जब उसकी इलेक्ट्रोलिसिस करवाते हैं तो हमें NaOH मिलता है, क्लोरीन गैस प्रोड्यूस होती है और हाइड्रोजन गैस प्रोड्यूस होती है। क्लोरीन जो है वो एनोड पे प्रोड्यूस होती है और हाइड्रोजन गैस कैथोड पे प्रोड्यूस होती है। देखिए स्टूडेंट्स लिखा है chlorine gas is given off at the anode, hydrogen gas at the cathode. ठीक है, अब NaOH के कुछ यूजेस देख लेते हैं। It is used to make soaps and detergents. ठीक है, it is used in paper manufacturing, और भी इसके यूजेस होते हैं। चलिए नेक्स्ट सॉल्ट जो हमें डिस्कस करना है उसका नाम है ब्लीचिंग पाउडर, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है CaOCl2। ठीक है, इसकी प्रिपरेशन कैसे होती है?
Bleaching powder is produced by the action of chlorine on dry slaked lime. आप अच्छे से जानते हैं कि स्लेक्ड लाइम है हमारा CaOH whole twice, उससे जब हम क्लोरीन पास करवाते हैं तो CaOCl2 मिलता है और साथ ही में वाटर प्रोड्यूस होता है। और ये क्या है, हमारा ब्लीचिंग पाउडर है। इसके यूजेस देखिए, for bleaching cotton and linen in the textile industry. Bleaching का मतलब है बच्चा रंग का उड़ाना, तो कॉटन लिनन की टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज में हम ब्लीचिंग पाउडर का यूज करते हैं। For bleaching the wood pulp in paper factories, bleaching the washed clothes in laundry. आजकल तो हेयर कलर जैसे लोग कराते हैं तो बालों पे भी ब्लीच लगाई जाती है, है ना। हमारे काले बाल हैं, हम उस पर अलग अलग कलर कराते हैं तो पहले ब्लीच लगा के वो रंग उड़ा, उड़ाया जाता है, काला रंग, फिर जो कलर लगवाना है वो लगाते हैं। Then we have as an oxidizing agent in many chemical industries. Then we have for disinfecting the drinking water to make it free of germs. ठीक है, चलिए नेक्स्ट सॉल्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बेकिंग सोडा, जिसका नाम है, मतलब फॉर्मूला है NaHCO3, sodium hydrogen carbonate. कैसे प्रोड्यूस होता है? It is produced using sodium chloride as one of the raw materials. तो देखिए सोडियम क्लोराइड लिया, वाटर लिया, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, NH3 लिया, प्रोड्यूस क्या होगा? NH4Cl and NaHCO3, जो कि है आपका बेकिंग सोडा। अब बेकिंग सोडा है, नाम से ही पता लग रहा है कि why is it used in baking. Baking soda है, क्यों बेकिंग में यूज करते हैं? क्योंकि बच्चा आप बेकिंग कर रहे हैं, आप केक्स वगैरह को, ब्रेड्स वगैरह को अवन में रखते हैं, मतलब हीटिंग देते हैं, हीट देते हैं, राइट। कुकिंग के टाइम तो हीटिंग ही होती है। तो देखिए जब बेटा बेकिंग सोडा हीट होता है, the following reaction takes place when it is heated during cooking. तो जो हमारा बेकिंग सोडा है वो टूट जाता है into sodium carbonate, water and carbon dioxide gas. और यही कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है वो हमारे केक्स को, ब्रेड्स को सॉफ्ट बनाती है, स्पंजी बनाती है। The carbon dioxide produced during the reaction causes the bread और cake to rise, making them soft and spongy. ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, इसके और यूजेस देख लेते हैं। बेकिंग सोडा से हम बेकिंग पाउडर बना सकते हैं, which is a mixture of baking soda और कोई भी माइल्ड एडिबल एसिड जैसे कि टार्टरिक एसिड, कोई भी माइल्ड एसिड ले लिया और बेकिंग सोडा ले लिया, मिलके बेकिंग पाउडर बना दिया। बेकिंग पाउडर या फिर सॉरी बेकिंग सोडा या फिर sodium hydrogen carbonate is also used as an ingredient in antacids. Antacids वो होते हैं जो हम एसिडिटी के दौरान जो माइल्ड बेस कंज्यूम कर, कंज्यूम करते हैं ताकि हमारे को एसिडिटी से राहत मिले, उन्हें एंटासिड्स बोलते हैं। तो sodium hydrogen carbonate is also an ingredient in antacids.
Being alkaline, it neutralizes the excess acid in the stomach and provides relief. It is also used in soda acid fire extinguishers. ठीक है, चलिए बच्चा अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट सॉल्ट पे जिसका नाम है वॉशिंग सोडा। वॉशिंग सोडा है, फॉर्मूला है N A two C O three dot ten H two O, sodium carbonate decahydrate. ठीक है, preparation recrystallization of sodium carbonate gives washing soda. बच्चा मैंने सोडियम कार्बोनेट में पानी डाल दिया, जब मैंने सोडियम कार्बोनेट में पानी डाला तो वो जो 10 वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो इसके साथ जाके जुड़ जाते हैं और मुझे मिलता है N A two C O three dot ten H two O, जो कि क्या है हमारा वॉशिंग सोडा है। आइए इसके यूजेस देखते हैं। Sodium carbonate is used in glass, soap and paper industries. Then है it is used in the manufacturing of sodium compound such as borax. Then sodium carbonate can be used as a cleaning agent. भैया नाम ही वॉशिंग सोडा है तो क्लीनिंग एजेंट की तरह तो यूज होगा ही। It is used for removing the permanent hardness of water. All right, चलिए नेक्स्ट हमारा जो लास्ट सॉल्ट है वो है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जिसका केमिकल फॉर्मूला होता है C A S O four dot half H two O calcium sulphate hemihydrate. और इसकी प्रिपरेशन कैसे होती है? On heating gypsum at 373 Kelvin, gypsum water molecules lose कर देता है और हमें देता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट। देखते हैं, जिप्सम होता है C A S O four dot two H two O. जब हम इसे 373 केल्विन या फिर 100 डिग्री सेल्सियस पे हीट करते हैं तो ये वाटर मॉलिक्यूल लूज कर देता है और बनाता है C A S O four dot half H two O. साथ ही में मुझे one and half H two O मिलता है और यही है मेरा क्या, P O P, that is plaster of Paris. All right, आइए देखते हैं next. Plaster of Paris is a white powder and on mixing with water it changes to gypsum once again. भैया अगर ये मेरा जो POP है ना C A S O four dot half H two O, अगर इसमें पानी मिल गया हल्का सा भी तो ये फिर से क्या बना देगा, ये फिर से बना देगा जिप्सम और क्या हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा। कुछ यूजेस अब पीओपी के देख लेते हैं। फॉल्स सीलिंग्स बनाने के लिए यूज होता है, फ्रैक्चर्ड बोन्स, कभी ना कभी किसी ना किसी को प्लास्टर तो लगा ही होगा, हाथ टूट गया, पैर टूट गया, making toys, air tight containers, fire proof. All right, चलिए तो इसी के साथ माय डियर डियर स्टूडेंट्स, आप लोगों का जो ये चैप्टर था acids bases and salts, वो हमने कोशिश करी है कि 30 मिनट्स के अंदर अंदर खत्म कर दें। तो बच्चा आई होप कि आपके सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे और आपको आज के सेशन में बहुत मजा आया होगा। That's all for today from my side. Bye bye बच्चों।